आज के दिन के साथ में ही पूरे ही जीवन को जोड़कर देखने की आदत धीरे धीरे अभ्यास में आती चली जाती है। आज व्यापार बहुत बेहतर हुआ, सप्ताह से दस दिन में जो रुपए पैसे की आवक है वो बहुत अच्छी रही, तो व्यक्ति पंद्रहवें दिन ही ये प्लानिंग करने लग जाता है कि इस तरह से एसेट परचेस करनी है, इस तरह से इन्वेस्टमेंट की तरफ जाना है, ये बिजनेस इस तरह से चल रहा है तो कुछ ही दिनों के अंदर एक्सपांशन की तरफ भी जाना है। ये वस्तु स्थिति हम सभी देखते हैं। तो वहीं नौकरी पेशा जीवन के अंदर नई जगह गए, स्वीकारोक्ति बढ़ती चली गई, तो निर्णय के ऊपर निर्णय व्यक्ति वहाँ पर लेता चला जाता है। ये समझता है कि हम आज के समय के साथ में चलते हुए भावी भविष्य की सारी ही संभावनाओं को बहुत अच्छे से देख चुके हैं। जो निर्णय हम लेंगे वो तीव्रगामी होकर सही ही होगा। कुछ इसी तरह से व्यक्ति आज जिस एजुकेशन के साथ में होता है, भावी भविष्य को पूरे तरीके से वहीं पर जोड़कर देखने का कार्य करता है कि आज जिस एजुकेशन के साथ में हम चल रहे हैं, अगले 40-50 वर्षों तक उसी के माध्यम से हमारा रोजगार चलता रहेगा। किंतु 10 वर्षों में या 5 वर्षों में ही ये स्थिति गफलत सिद्ध हो जाती है कि नहीं, फिर से खुद को अपडेट करने की रिक्वायरमेंट है, अपग्रेड करने की रिक्वायरमेंट है। ये स्थिति है कि हम आज में ही पूरे ही भावी भविष्य को जोड़कर देखते हैं। आज फाइनेंशियल बर्डन बने हुए हैं, लगने लगता है कि पूरी ही जिंदगी इस ऋण के साथ में चलती रहेगी, इससे कभी मुक्त हो ही नहीं पाएंगे। व्यापार में 3 से 4 दिन थोड़े से कमजोर चले गए, लगने लगता है कि कुछ नया सोचना पड़ेगा। ये प्रवृत्तियां हैं कि व्यक्ति की आज की सोच के साथ में जीवन का बहुत बड़ा आधार चलता है और वहीं पर वो भावी भविष्य की कल्पनाओं को यथार्थ में लेकर आने के सिरों में बहुत बड़ी गलतियां कर बैठता है। आज किसी किताब को पढ़ने की ओर जाना है, अब तो 35 वर्ष के हो चुके, 40 वर्ष के हो चुके, अब किताब पढ़कर क्या करेंगे, ये नॉलेज कहां काम आने वाला है। ये प्रश्न व्यक्ति के भीतर से निकलता है और वो किताब को छोड़ देता है। किसी नए हुनर को सीखने की तरफ जाना है, रिटायरमेंट की एज आ चुकी है, लगने लगता है कि यहां से क्या फायदा मिलेगा। बस ये फायदा और नुकसान इसी के साथ में भावी जीवन का आकल्पन लगातार व्यक्ति के साथ में चलता हुआ उसको कहीं पहुंचने नहीं देता। इसी वजह से जो विजुअलाइज करने का फ्रेम है उसमें इवॉल्विंग प्रोसेस रहे, जो आगे देखने की प्रवृत्तियां हैं, तकनीक किस तरह से चेंज होगी, युग धर्म किस तरह से परिवर्तित होगा, हमको किस तरह से खुद को अपडेट और अपग्रेड करते हुए चलना है, यदि इसको जाना जाए तो व्यक्ति आज के सिरे के साथ में ही भावी भविष्य की कल्पनाओं को करने से, या यूं कहूं कि गफलतों के साथ उलझने से बचता है। इसकी आवश्यकता है। इसी वजह से हम आज में रहें, किंतु आज के साथ में ही वर्षों की गणनाओं को नहीं जोड़ें। ये ही सबसे बड़ा समय के परिवर्तन का प्रभाव भी है।
इस स्थिति को जब भी व्यक्ति याद रखता है तो वो समाधान की स्थितियों की ओर जाने की शुरुआत भी कर चुका होता है। हम भी यहाँ 21 मई 2021 का dainik rashifal लेकर हाजिर हुए हैं। शुक्रवार तो वहीं वैशाख मास शुक्ल पक्ष चल रहा है। चंद्रमा आज रात्रि नौ बजकर छह मिनट तक सिंह राशि में, तो उसके बाद कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे। सूर्यदेव वृषभ राशि में ही गमन कर रहे हैं। तो वहीं पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र की स्थितियां सूर्योदय कालिक आधार पर रहेंगी और हम शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। यह समय विशेष आपके लिए सामंजस्य की स्थितियों को लेकर आएगा। किसी भी कामकाज में आप एक नएपन के साथ में कोऑर्डिनेशन को लेकर चलना चाह रहे थे, यहाँ आपके लिए सपोर्टिव बेस बना रहेगा। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में निवेश एक नए ताकत के रूप में उभरने वाला होगा। तो वहीं किसी व्यक्ति के साथ में आपने विचारों को आदान प्रदान की तरफ लेकर जाने का कार्य किया है, उस व्यक्ति के साथ में आपको लगता है कि आगे बढ़ा जा सकता है, आप निर्णय लेते हैं, उस और गतिमान होते हैं तो बेहतर परिणाम रहेंगे। भाग्य का सहयोग आपके लिए बना हुआ है। तो वहीं टेक्नोलॉजी और मैनेजमेंट के साथ में जुड़कर किसी भी कामकाज को आप उन्नति और प्रगति की तरफ लेकर जाना चाहते हैं, तब भी ये समय आपके लिए श्रेयस्कर बना हुआ है। संतान पक्ष की ओर से सुखद खबरें निकलकर आने वाली रहेंगी। तो वहीं पर गृहस्थ जीवन में जो एक तरह से छोटी-छोटी दुविधाएं बनी हुई थी या रुपए पैसे को लेकर कहीं न कहीं थोड़ी बहुत दिक्कतें आ रही थी, जिससे कि वैचारिक स्तर पर मतभेद था, हम किस तरह से आगे बढ़ें, ये दुविधाएं परेशान कर रही थी गृहस्थ को, तो आज उसका समाधान आपके सम्मुख मौजूद रहने वाला होगा। यात्राएं यदि आप टाल कर चलते हैं तो उसमें ज़्यादा बेहतरी बनी हुई है। वहीं वृषभ राशि, आपसे निवेदन करना चाहूंगा कि यहाँ अज्ञात भय संबंधी स्थितियों से स्वयं को आप सावधान रखकर चलिएगा। बहुत ज़्यादा उसमें स्वयं को उलझाने से आपको बचना चाहिए। ये एक प्रवृत्ति। भूमि संबंधित कामकाज में कोई भी निर्णय आज आप टालते हैं तो वो अच्छा रहेगा। शेयर मार्केट संबंधी निवेश से भी आज एक दूरी बनाकर रखें। हालांकि संध्या समय अंतराल के साथ किसी मीटिंग की तरफ जा रहे हैं, किसी इंटरव्यू कॉल की ओर जा रहे हैं, आपने जो प्रिपरेशन की है आज वो प्रिपरेशन मदद करने वाली रहेगी। वाणी संबंधित कामकाज में धैर्य स्थापित करके चलें तो वहीं सर्वांगीण लाभ की प्रवृत्तियां निरंतर आपके लिए बढ़ती चली जा रही है, उसमें कोई भी दिक्कत और दुविधा यहाँ सामने नजर नहीं आती है। आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि जो आपने अभी तक सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज में किसी नएपन को अपनाया है और अभी तक स्वयं पर विश्वास नहीं कर पाए हैं, यहाँ निरंतरता रखिएगा, बेटरमेंट रहेगा। मैन्युफैक्चरिंग संबंधी कामकाज के अंदर मशीनरी संबंधी स्थितियों में प्रोएक्टिव रहकर जो भी चेक करवाने वाली स्थितियां होती है उसको आप लेकर चलिएगा। तो वहीं किसी भी व्यक्ति पर आज शाम के समय अति विश्वास करने से आपको बचना चाहिए। स्वास्थ्य संबंधी सेवाओं के साथ में जुड़े हुए हैं, मान और सम्मान की स्थितियां आपको और ज़्यादा जिम्मेदारियों के साथ में लेकर चलने वाली रहेगी।
वहीं मिथुन राशि, आप देखिएगा कि जो पराक्रम में वृद्धि होनी चाहिए, भाग्य का सहयोग मिलना चाहिए, वो बहुत बेहतर तरीके से आपके लिए यहाँ पर बना रहने वाला होगा। महत्वाकांक्षाओं पर नियंत्रण स्थापित करके चलिएगा। इसी समय लेखन संबंधी कामकाज में बेहतरी रहेगी। जॉब के साथ में जो अवरोध आ रहे थे उसमें कमी। ये बात याद रखिएगा कि किसी भी कार्य को अगले सप्ताह के ऊपर टालने से बचें। कोई टास्क है और आप सोच रहे हैं कि मैनेज हो जाएगी, ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करें। जो पोजीशन है उसको पूर्ति की तरफ लेकर चलें। कामकाजी जीवन में ज़्यादा समय आपको बिताना पड़ सकता है। वहीं पर ये याद रखिएगा कि कोई भी नई टास्क आपके सामने आती है वो फ्यूचर की प्रॉस्पेरिटी को लेकर आ रही है, उसके साथ में जुड़ना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। ये एक प्रगति का आपके लिए वैकल्पिक माध्यम भी है। तो वहीं शेयर मार्केट हो गया, अन्यत्र कोई भी निवेश के माध्यम हो गए, वो बेटरमेंट की पूरी ही रूपरेखा आपके लिए बनाते चले जा रहे हैं। दिक्कत और दुविधाओं के साथ में बिल्कुल भी नहीं जुड़ें। तो यहीं पर जो कमीशनिंग संबंधी कामकाज होते हैं वो भी बेहतरी के द्वार आपके सम्मुख रखने वाले रहेंगे। यहाँ आकस्मिक तौर के ऊपर कोई भी सौदेबाजी सामने आती है उसमें धीमापन बना के रखना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहने वाला होगा। तो वहीं पर मिथुन राशि के जातकों के लिए इस समय अंतराल में फ्लेक्सिबिलिटी की अप्रोच को अपनाकर चलना भी ज़रूरी है। वहीं से आपके लिए बेहतरी निकल कर आएगी। सिचुएशन को समझें और उसके बाद में निर्णय को लेने के अंदर कोई भी परिवर्तन करना होता है उसमें आप कोई भी दुराव नहीं रखें। ये निवेदन प्रमुखता से यहाँ पर आपके लिए बना हुआ है। वहीं कर्क राशि, धनागमन संबंधी संभावनाओं से बिल्कुल भी इनकार नहीं करूंगा। आप यदि अपने कामकाजी जीवन में प्रोएक्टिव रहकर रहते हैं और कॉम्प्रोमाइज़ के लिए प्रिपेयर रहते हैं तो निर्णायक डील आपके सामने आ सकती है। डिमांड और सप्लाई की पोजीशन का ख्याल रखकर आप चलने वाले हों। भावुक होकर कोई भी निर्णय यहाँ आपको लेने से बचना चाहिए। तो वहीं सहजता और सरलता जीवन के अंदर आपको काफ़ी हद तक जीवटता और आनंद देने वाली रहेगी। जहां व्यक्ति सहज है, सरल है, उसकी स्वीकारोक्ति बहुत शानदार है और ये ही शुक्रवार के दिन में आपको आवश्यक रूप से साथ चलने वाली निधि के रूप में लेना चाहिए। वहीं वाणी में परिपक्वता का आधार बना हुआ है। पारिवारिक स्तर के ऊपर जो सहयोग आपको प्राप्त होना चाहिए वो भी निरंतर बना रहेगा। इसी समय जो आप स्वयं के आधार पर किसी भी पारिवारिक स्थिति को समझने में और वहां मदद करने की तरफ जाते हैं तब भी ये श्रेयस्कर कार्य रहेगा। जिस व्यक्ति को आपकी आवश्यकता हो और आप प्रथम व्यक्ति हो जो उनकी मदद के लिए भले ही वर्चुअल बेस पर हो पहुंचें, वो एक महत्वपूर्ण मानसिक दृढ़ता का प्रतीक मात्र है जिसको अपने साथ में लीजिएगा। गले से संबंधित समस्याओं से दो चार आप हो सकते हैं, उससे भी सावधानी रखें। रिसर्च संबंधी कामकाज में बेहतरी रहेगी। इनोवेटिव पोजीशंस के साथ में आप चल रहे हैं, किंतु कोई ऐसा विचार है जो अभी तक परिपक्वता से दूर है तो आपको थोड़ा सा समय अभी और रुकना चाहिए। ये एक प्रमुख निवेदन आपसे करना चाहेंगे। वहीं सिंह राशि, जो भी महिलाएं गृहस्थ जीवन के साथ में जुड़ी हुई है, आज आत्मविश्वास के साथ में चलते हुए पारिवारिक स्तर पर कोई भी उलझने मौजूद थी उनको सुलझाने में आप एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले होंगे। वैचारिक स्तर के ऊपर जो प्रखरता आपकी बनी हुई है वो काफ़ी हद तक परिवार को नई दिशा देने वाली होगी। जो भी व्यक्ति विशेष कमीशनिंग संबंधी कामकाज के साथ में जुड़े होते हैं उनके लिए भी यहाँ पर बेटरमेंट की पूरी पूरी अप्रोच रहेगी। सूर्य प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि आप शेयर मार्केट संबंधी निवेश में लंबे समय का कोई भी आधार देखकर चलना चाहते हैं, आज का ये दिवस निवेश की उन प्रक्रियाओं में आपको काफ़ी हद तक बेहतरी देने वाला रहेगा। इसमें कहीं पर भी कोई नाटकीय उतार चढ़ाव नहीं है। यहाँ कला संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में जो आपका जुड़ाव है वो कहीं ना कहीं मन को संतुष्टि देने वाला होगा। कामकाज के साथ में जुड़े रहे, घर परिवार की सारी ही स्थितियों का ख्याल रखा, आर्थिक स्तर के ऊपर खुद को बढ़ाया, किंतु जो रुचि थी उससे दूर होते चले गए, वहां से संतुष्टि का अभाव स्वभाव में आने लगता है। थोड़ा सा जुड़ने का प्रयास करना यहाँ आपके लिए आवश्यक और काफ़ी हद तक बेहतर रहेगा। एजुकेशन की लाइफ के अंदर यहाँ आपके लिए कंसंट्रेशन की अप्रोच बहुत बेहतर तरीके से बनी रहने वाली है, चिंतित होने की दरकार नहीं। तो वहीं जो मित्रों के साथ में अपने किसी भी कामकाज की शुरुआत की थी वहाँ से आज बेहतरी निकल कर आ सकती है। आकस्मिक धन लाभ संबंधी स्थितियों से इनकार नहीं करूँगा। तो वहीं पर सुबह के समय अंतराल में अपनी पूजा उपासना पद्धतियों में ध्यान को आप ज़रूर सम्मिलित करने वाले रहें, ये एक प्रमुख निवेदन है। व्यापारिक साझेदारियों के साथ में चलते हुए यहाँ आपको धीमापन रखना चाहिए, ये पुनः आपसे निवेदन कर रहा हूं। वहीं कन्या राशि, खर्चों के ऊपर नियंत्रण रखने का पूरा पूरा प्रयास आपको करना चाहिए, ये एक स्थिति है। दूसरे आधार पर आप ये भी देखिएगा कि यहाँ जो कमीशनिंग संबंधी कामकाज है वो आपको बेहतरी दे सकते हैं। मेडिकल फील्ड के साथ में, फार्मास्यूटिकल फील्ड के साथ में जुड़े हुए हैं, भागदौड़ रहेगी, किंतु उसी हिसाब के सकारात्मक परिणाम भी आपके साथ में जुड़े रहने वाले होंगे। दोपहर के समय के साथ में किसी भी व्यक्ति विशेष के ऊपर आप किसी काम को पूरे तरीके से आश्रित करके चल रहे हैं, उसी के भरोसे हैं, ऐसी गलतियों से आपको यहाँ बचना चाहिए। जहाँ आपकी प्रेजेंस की रिक्वायरमेंट है, आपके कॉल की रिक्वायरमेंट है, आप किसी और व्यक्ति को वो काम सौंप देते हैं, और वहीं से वो काम उलझ जाता है। ऐसी गलती करने से आपको बचना चाहिए। यहाँ बुध प्रधान राशि के जातकों के लिए आउटसोर्सिंग संबंधी कामकाज में बेहतर से बेहतर प्रक्रियाएं सामने रहने वाली होगी, कहीं पर भी दुविधाएं नहीं है। गृहस्थ जीवन हो, संतान पक्ष हो या फिर माता पिता हो, जहां व्यक्ति को संबल प्राप्त होता है तो वो दुविधाओं से निकलता है। संघर्ष में जब हर्ष की अनुभूति घर परिवार की ओर से दी जाए तो व्यक्ति व्यवधानों से पार पाकर पुनः अपनी लड़ाई को स्वयं लड़ने की ओर जाता है, जहां उसको सहयोग मिला है और अंततोगत्वा विजय प्राप्त करता है। ये सप्ताह के अंतिम सिरे के साथ में स्थिति आपके सम्मुख रहने वाली रहेगी। आध्यात्मिक चिंतन से ओतप्रोत होकर आप स्वयं को बढ़ाते चले जाइएगा। वहीं तुला राशि, आज का ये दिवस विशेष भी आपके लिए धन लाभ की प्रवृत्तियों को लेकर आ रहा है। व्यापारिक जीवन के अंदर कोई भी ठोस निर्णय लेना है उस ओर आप जा सकते हैं। संतान पक्ष के साथ वैचारिक मतभेद कई बार बौद्धिक प्रगति के आधार भी होते हैं, इंटेलेक्चुअल क्लैशेस आते हैं, किंतु उसको कहीं पर भी कुतर्क के भाव में संतान लेकर जाने वाली नहीं हो, ये आप जरूर ख्याल रखिएगा। क्षमताओं के साथ जुड़े हुए कामकाज में पूर्णतया यहाँ वृद्धि आपके लिए रहने वाली होगी, कहीं पर भी कोई दिक्कत और दुविधा के सिरे मौजूद रहने वाले नहीं है। ये एक बात। दूसरे आधार पर आप ये भी देखिएगा कि यहाँ भूमि संबंधित कामकाज में कोई भी निर्णय लेना है उस और आप गमनशील हो सकते हैं। सुबह के समय अंतराल में आपको निरंतर हनुमंत उपासना के साथ में स्वयं को जोड़ने का कार्य जरूर करना चाहिए। व्यापारिक जीवन के अंदर छोटी-छोटी बातें जो कई बार हमको ठेस पहुंचाने वाली होती है, घर परिवार का कोई व्यक्ति जुड़ा हुआ है, मालूम चलता है कि लीकेज उसी की वजह से है, ऐसी प्रवृत्तियों के अंदर खुद को इग्नोर नहीं करें, हम कहीं ना कहीं सॉल्यूशन की ओर जाएं, ये बहुत ज़्यादा आवश्यक है। ठेस पहुंची है उसको दूर करें। प्रोफेशनल लाइफ के अंदर प्रोफेशनलिज्म रहने की रिक्वायरमेंट पूरे तरीके से है। इस मूल मंत्र को अपने साथ में आप अपना कर चलते चले जाइएगा। और रचनात्मक क्षेत्र के साथ में वृद्धि पूर्णतया बनी रहने वाली होगी। वहीं वृश्चिक राशि, कर्म प्रदान स्तर के साथ में चलते हुए आप काफी कुछ आज हासिल करने वाले होंगे। अपनी ऊर्जा का भरपूर इस्तेमाल करते हुए आज आप यहाँ चलिएगा। जो भी लोग आसपास निराशाओं के साथ में हैं उनको भावी जीवन की संभावनाओं के साथ में जोड़ना, आज जैसा है वो कल नहीं होगा ये बताना और उस घेरे से उनको बाहर निकालना ये ज़रूरी है। सेवा का भाव अपने साथ आप पूर्णतया अपना कर रखिएगा, जिससे कि आत्मिक संतुष्टि यहाँ पर निरंतर आपके लिए बढ़ती चली जाएगी। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए मानसिक सुख पूरे तरीके से कर्म और सेवा भाव के साथ में ही जुड़ा रहने वाला होगा। यहाँ कमीशनिंग संबंधी कामकाज के अंदर आप और ज़्यादा बेटरमेंट की ओर जाने का कार्य कर सकते हैं, इसमें कहीं पर भी कोई दिक्कत और दुविधा नहीं। यहाँ आप इस बात का ख्याल रखें कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, मेडिकल फील्ड या फिर टेक्निकल फील्ड के साथ में जुड़कर चलते हुए जो भी दुविधाएं सामने आ रही थी, आज सबसे पहले उनको दूर करने का प्रयास करना आपके लिए अतीव आवश्यक बना हुआ है। यात्राएं टाली जाती हैं तो ज्यादा बेहतर है। वहीं धनु राशि, भाग्य का पूरा पूरा सहयोग यहां आपके लिए बना रहने वाला होगा, ये एक प्रमुख आधार है। दूसरी प्रवृत्तियों में आप ये भी देखिएगा कि जो भी निर्णय आप लेते हैं आप उसमें थोड़ा सा समय लगाएं, दूरदर्शिता भरा जो भी डिसीजन है एक से दो दिन के आधार को लेकर चलें, किंतु आज उसमें विचारशीलता को लेकर चलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी। एजुकेशन की लाइफ के अंदर ये समय आपको एक अलग प्रभाव देने वाला होगा। कई बार घर परिवार के साथ में जो समय बीत रहा हो, पुरानी स्मृतियों के साथ में आप जुड़ते हैं, उनको ही बताते हैं कि घर परिवार की लेगेसी क्या रही है, किस तरह से संघर्ष करके हम यहाँ तक पहुँचे हैं। कई बार प्रेरणादायी कहानियां और संस्मरण घर में ही होते हैं और संतान को उनसे जोड़ने की आवश्यकताएं होती है। इस प्रक्रिया के साथ में आप जरूर चलते चले जाएं। तो वहीं बिजनेस पार्टनरशिप के अंदर आज आप किसी भी तरीके के वैचारिक विद्रोह को नहीं पनपने दें, ये याद रखिएगा। यहाँ भाषाई स्तर के ऊपर किसी कामकाज के साथ में आप जुड़े हुए हैं, निर्णायक सफलता आपको मिल सकती है। वहीं मकर राशि, पैतृक संपत्ति संबंधी कोई भी विवाद चल रहा था तो वहां स्वयं को बहुत ज्यादा उलझाने से आप बचिएगा। घर परिवार के प्रत्येक व्यक्ति की चिंता आपको बारंबार सता रही है और आप उसमें स्वयं को उलझाते चले जा रहे हैं। वहां आप शिव उपासना और आराधना के साथ में आगे बढ़ने वाले रहें। कहीं पर भी कोई ऐसी स्थिति है जो प्रलोभन के साथ में जीवन में जुड़ चुकी है, आपको लगता है कि ये कार्य करेंगे तो जीवन न जाने कहां से कहां पहुंच जाएगा, इस व्यक्ति के साथ में जुड़ेंगे, फैसिनेशन के साथ में है, किंतु हमको पता है कि हम बहुत आगे पहुंच जाएंगे। निर्णय लेने के अंदर धीमेपन की बहुत ज्यादा जरूरत होगी। तो वहीं किसी एडिक्शन के साथ में आप हैं, ये याद रखिएगा। अपने संकल्प को गहराई से लीजिए और उस एडिक्शन से दूर हटने का प्रयास करने की ओर जरूर जाइए। ये मूल मंत्र आप अपने साथ में जरूर स्थापित करके रखने वाले हों, ये एक प्रमुख आपसे निवेदन है। तो वहीं पर यहां आप ये भी याद रखें कि आउटसोर्सिंग संबंधी कामकाज में वृद्धि निकल कर आ सकती है। संतान पक्ष यदि व्यापार में रुचि ले रही है और उनकी शिक्षा साथ में चल रही है, आप उस रुचि का सम्मान कीजिए, किंतु उनकी एजुकेशन कंप्लीट हो ऐसे डायरेक्शन की ओर भी उनको आप जरूर लेकर जाइए। ये मंतव्य आप स्पष्ट करके रखने वाले जरूर रहें। वहीं कुंभ राशि, यहां पर आपके लिए कामकाजी जीवन में वैकल्पिक आधार मौजूद रहेंगे, यानी कि कोई भी अवसर आकस्मिक तौर के ऊपर निकल कर आता है जिसको समझने की आवश्यकता है, वहां से आप स्वयं को जोड़िएगा जरूर। ये एक निवेदन है। आप मेडिकल प्रोफेशन के साथ में जुड़े हुए हैं, जिस नैतिक जिम्मेदारी का निर्वहन आपने किया है आज उसका मान सम्मान आपको मिलता चला जाएगा। प्रत्येक कार्य में आत्मविश्वास बनाकर रखिएगा, तो वहीं अनुशासन के साथ में चलने का कार्य करें।
किसी व्यक्ति को आपकी मदद की आवश्यकता है तो वहां पर भी आप अपने भरपूर प्रयासों के साथ में रहें। इस मूल मंत्र को अपने साथ में जरूर आप स्थापित करके रखने वाले हों। कुंभ राशि के जातकों के लिए यहाँ पर रिलेशन में भी थोड़े बहुत उतार चढ़ाव निकल कर आ सकते हैं। सेल्फ जस्टिफिकेशन के प्रोसेस से जितना आप दूर रहते हैं उतनी ही बेहतरी स्वयं के लिए आप रखने वाले रहेंगे। वहीं मीन राशि, स्वास्थ्य संबंधी स्थितियों में आज सुधार की उम्मीद है। व्यापारिक जीवन में गृहस्थ की ओर से कोई भी सुझाव मिलता है उसको स्वीकार करके चलिएगा। विदेश संबंधी कामकाज में अटकाव और भटकाव से एक दूरी बनती चली जाएगी। यहाँ एक्सपोर्ट ऑफ सर्विसेज के साथ में आपका जुड़ाव है। कॉम्प्रोमाइज करने की ओर जाने से आपको बचना चाहिए। शेयर मार्केट संबंधी निवेश से आज थोड़ी सी दूरी बनाकर रखें। स्ट्रेटेजी की ओर आप जरूर जा सकते हैं। तो वहीं पर वाणी संबंधित कामकाज में कोई भी वर्बल कमिटमेंट है तो उसमें पूरे तरीके से कॉन्शियस बेस को अप्लाई करके आप चलिएगा। यहाँ भूमि संबंधित कामकाज में किसी भी बड़े निर्णय की ओर जाने से आपको थोड़ा सा रुकना चाहिए। तो ये था 21 मई 2021 का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।